Chhattisgarh विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी यानी bjp ने प्रचंड जीत दर्ज की। राज्य में भाजपा की जीत के बाद लंबे समय से मुख्यमंत्री के चेहरे के लिए जारी मंथन रविवार को थम गया। जी हां, Chhattisgarh में कई दिनों की जद्दोजहद के बाद अब CM के नाम का ऐलान हो गया है। विधायक दल की बैठक में Vishnudev sai के नाम पर सहमति जताई गई है और पार्टी ने Vishnudev sai को राज्य की कमान सौंप दी गई है। पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह ने विष्णु, Vishnudev sai के नाम का प्रस्ताव रखा था, जिसे सर्वसम्मति से मान लिया गया है। मुख्यमंत्री का नाम का ऐलान होने के बाद Vishnudev sai राज्यपाल से मिले। माना जा रहा है कि जल्द ही शपथ की तारीख का भी ऐलान किया जाएगा। बता दें कि साय कुनकुरी विधानसभा सीट से विधायक हैं। विधानसभा चुनाव में उन्होंने कांग्रेस के अपने सबसे निकटतम प्रतिद्वंदी यूडी मिंज को 25,541 वोटों के अंतर से मात दी है। Vishnudev sai को चुनाव में सतासी हजार छह सौ चार वोट मिले हैं। कुनकुरी से आने वाले Vishnudev sai आदिवासी समाज से आते हैं। भाजपा ने साल 2020 में उन्हें प्रदेश अध्यक्ष भी बनाया था। Chhattisgarh के नए मुख्यमंत्री बनने वाले Vishnudev sai चार बार सांसद, दो बार विधायक, केंद्रीय राज्य मंत्री और तीन बार प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं। इसके अलावा उन्हें संगठन में काम करने का अच्छा खासा अनुभव है। आपको बता दें कि साय की गिनती संघ के करीबी नेताओं में भी होती है। वह पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह के बेहद करीबी भी माने जाते हैं। साल 2014 में केंद्र में भाजपा की सरकार आने के बाद उन्हें केंद्रीय मंत्री भी बनाया गया था। मालूम हो कि राज्य में अजीत जोगी के बाद कोई भी दूसरा आदिवासी समुदाय से मुख्यमंत्री नहीं बना था। इधर Chhattisgarh में भले ही CM चुन लिया गया हो, लेकिन मध्य प्रदेश में अभी भी सस्पेंस बरकरार है। सवाल उठ रहे हैं कि मध्य प्रदेश में किसका राज होगा। क्या MP में Shivraj ही CM बन रहे, बने रहेंगे या पार्टी नया चेहरा आजमाएगी? इस तरह के कयासों का दौर जारी है। इन अटकलों और चर्चाओं के बीच Shivraj Singh Chauhan अपनी ताकत दिखा रहे हैं। MP में CM चेहरे के लिए चल रही चर्चाओं पर जल्द विराम लगने की उम्मीद है, क्योंकि सोमवार को विधायक दल की बैठक होने जा रही है। इसमें CM का नाम तय होने की उम्मीद है। मध्य प्रदेश की सियासत में सबकी नजरें मुख्यमंत्री पद पर जमी हुई है। सस्पेंस गहरा रहा है तो कोशिश, कोशिशें भी जारी है। Shivraj लगातार तस्वीरों के जरिए आलाकमान को संदेश देने की कोशिश कर रही हैं कि वही मध्य प्रदेश के लोकप्रिय नेता हैं। वही 2024 में bjp के एजेंडे में फिट बैठते हैं। बाकी आप देख रहे थे IVTV, धन्यवाद।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियाँ भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।